नमस्कार विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम करेंगे सूरदास पाठ के प्रश्न उत्तर। इसके पहले भाग में हम पढ़ चुके हैं, जो आपके टेक्स्ट बुक में जो प्रश्न उत्तर दिए हैं वो सारे हम कंप्लीट कर चुके हैं। आप यदि वो पढ़ना चाहते हैं तो ऊपर आई, ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आज हम कुछ अतिरिक्त प्रश्नोत्तर करेंगे, ठीक है। तो चलिए, पहला प्रश्न है हमारे लिए कि गोपियों ने उद्धव को बड़भागी क्यों कहा है? बड़भागी गोपियों ने उद्धव को कहा है, क्यों कहा, ऐसा क्या कारण था? तो इसका कारण ये था कि गोपियों ने उद्धव को इसलिए बड़भागी कहा है क्योंकि उद्धव श्री कृष्ण के प्रेम से दूर हैं। मतलब कृष्ण के पास में रहते हुए भी उद्धव कृष्ण से प्रेम नहीं कर पाए, उन्हें कृष्ण का प्रेम अपने बंधन में न बांध सका और ऐसे में उद्धव को प्रेम की वैसी पीड़ा नहीं झेलनी पड़ी जैसी गोपियां झेलने को विवश थी। तो इसीलिए गोपियों ने उसे बड़भागी कहा है उद्धव को। दूसरा प्रश्न, गुर चाटी ज्यों पागी कहने से गोपियों की किस मनोदशा की अभिव्यक्ति होती है? गुर चाटी ज्यों पागी से गोपियों का कृष्ण के प्रति एकनिष्ठ प्रेम की अभिव्यक्ति का ज्ञान होता है। गोपियों की मनोदशा ठीक वैसी ही है जैसी गुड़ से चिपटी चींटियों की होती हैं। जब चींटियां गुड़, गुड़ में चिपक जाती हैं, चारों तरफ पूरी लोटपोट हो जाती है गुड़ में। जिस तरह से चींटियां किसी भी दशा में गुड़ को नहीं छोड़ना चाहती हैं, उसी प्रकार गोपियां भी कृष्ण को छोड़ना नहीं चाहती हैं। तीसरा प्रश्न है, गोपियों ने अपने लिए कृष्ण को हारिल की लकड़ी के समान क्यों बताया है? हारिल की लकड़ी के समान गोपियों ने अपने आप को क्यों बताया है? तो गोपियों ने अपने लिए कृष्ण को हारिल की लकड़ी के समान इसलिए बताया है क्योंकि जिस प्रकार हारिल पक्षी अपने पंजे में दबी लकड़ी को आधार मानकर उड़ता है, उसे कभी भी नहीं छोड़ता, उसी प्रकार गोपियां अपने जीवन का आधार श्री कृष्ण को मान रखा है, वो कभी कृष्ण से अलग होना ही नहीं चाहती। इसीलिए यहाँ पर हारिल के लिए जो लकड़ी का महत्व है वही गोपियों के लिए कृष्ण का महत्व है। अगला प्रश्न है, ऐसी कौन सी बात थी जिसे गोपियों को अपने मन में दबाए रखने के लिए विवश होना पड़ा? गोपियां कृष्ण से अनन्य प्रेम करती थी। अब जब कृष्ण ब्रज से मथुरा चले गए तब भी गोपियां उनसे वैसा ही प्रेम करती हैं जैसा कि पहले करती थी, और प्रेम जो है बहुत ही घनिष्ठ हो चुका है। गोपियां चाहती थी कि वे कृष्ण के दर्शन करें और अपने प्रेम की अभिव्यक्ति उनसे करें, भगवान कृष्ण से ही करें, वो किसी और से नहीं करना चाहती थी। वे इन बातों को उद्धव से नहीं कर सकती थी क्योंकि वो बातें तो जो है अपने प्रेमी के लिए थी और वो प्रेमी से ही करना चाहती थी, कृष्ण से ही करना चाहती थी। बात, यही बात उनके मन में दबी रह गई क्योंकि कृष्ण मिले नहीं तो वो बात कृष्ण को बता नहीं पाई।
अगला पांचवा प्रश्न है, कमल के पत्ते और तेल लगी गागर की क्या विशेषताएं होती हैं? देखिए, कमल का पत्ता इतना चिकना होता है कि पानी की बूंद उस पर ठहर नहीं सकती। चौबीसों घंटे पानी में रहती है, फिर भी पानी की एक बूंद भी उस पर ठहरती नहीं है। इसलिए कमल का पत्ता पानी में रहने पर भी गीला नहीं होता। उसी प्रकार उसी प्रकार तेल लगी गागर, गागर का मतलब होता है मटकी, है ना, जो मिट्टी का घड़ा होता है उसे गागर कहते हैं। तो उस पर यदि आप तेल लगा दिया, है ना, उस पर यदि तेल लगा दिया जाए तो उसमें उसको पानी में डुबोया जाता है तेल लगाने के बाद, तो उस पर भी पानी नहीं छूता, पानी की एक बूंद भी उसके ऊपर ठहरती नहीं है और वह सूखी की सूखी रहती है। तो यही बात यहाँ पर उद्धव के लिए थी कि उद्धव हमेशा कृष्ण के साथ रहते हुए भी कृष्ण के प्रेम को जान नहीं पाया, वो कृष्ण से प्रेम नहीं कर पाया। तो इसलिए यहाँ पर ये दो उदाहरण दिए हैं। अगला प्रश्न, गोपियों ने स्वयं को अबला और भोली कहा है, आपकी दृष्टि से उनका ऐसा कहना कितना उपयुक्त है? तो देखिए कि गोपियों ने स्वयं को अबला और भोली कहा है, पर मेरी दृष्टि में ऐसा नहीं है, हकीकत में ऐसा था नहीं। गोपियां कृष्ण से दूर रहकर भी उनसे प्यार में अनुरक्त हैं। वे स्वयं को कृष्ण के प्रेम बंधन में बंदी पाती हैं। जिसे कृष्ण से इस तरह का प्रेम मिल रहा हो वह अबला और भोली नहीं हो सकती। इसलिए यहाँ पर हम गोपियों को भोली, गोपियों को अबला नहीं कह सकते। सातवां प्रश्न, प्रीति नदी में पाँव न बोयो का आशय स्पष्ट कीजिए, ऐसा किसके लिए कहा गया है? प्रीति नदी में पाँव न बोयो का आशय है कि प्रेम रूपी नदी में पैर न डुबोना, अर्थात किसी से प्रेम न करना और प्रेम का महत्व न समझना। ऐसा उन उद्धव के लिए कहा गया है जो कृष्ण के पास रहकर भी उनसे उनके प्रेम से अच्युत रह गए। मतलब चौबीसों घंटे उनके पास रहे फिर भी वो उनसे प्रेम नहीं कर पाए। जिस तरीके से यदि आप नदी में रहते हो और आपका पाँव पानी में नहीं डूब डूबो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो ये बात उद्धव के लिए कही गई है। आठवां प्रश्न, गोपियां किस आधार पर विरह व्यथा सह रही थी? कौन सा आधार था जिसके आधार पर गोपियां उस विरह वेदना को सहन कर रही हैं? मथुरा जाते समय श्री कृष्ण ने गोपियों से एक निश्चित समय सीमा की ओर संकेत करके कहा था कि इतने समय के बाद ब्रज वापस आ जाएंगे। कृष्ण जाते वक्त कह के गए थे और उसी आने की अवधि को आधार बनाकर गोपियां तन और मन की विरह व्यथा को सहन कर रही थी। वही एक आधार था, वही एक आशा थी कि कृष्ण आएंगे, कभी तो आएंगे। इसी समय सीमा को ध्यान में रख करके गोपियां अपनी विरह वेदना को सहन कर रही थी। अगला प्रश्न है, गोपियों को मदद मिलने की आशा कहाँ लगी थी, पर उनकी यह आशा निराशा में कैसे बदल गई? तो देखिए, गोपियों को विरह व्यथा झेलने को विवश थी को कृष्ण की ओर दर्शन और प्रेम संदेश के रूप में मदद मिलने की आशा थी। गोपियां जो कि वीर व्यथा झेल रही थी, उनको कृष्ण के दर्शन और कृष्ण से प्रेम संदेश मिलने की उन्हें आशा थी। और जब कृष्ण ने कृष्ण ने ही उद्धव के हाथों प्रेम संदेश की जगह योग संदेश भिजवाया तो उनकी यह आशा निराशा में बदल गई। तो एक आशा थी उन्हें कि कृष्ण आएंगे, कृष्ण से जो है उन्हें रूबरू होना, कृष्ण से कृष्ण के दर्शन पाना उन्हें एक एक आशा थी। लेकिन जब कृष्ण न आए, कृष्ण ने कोई प्रेम संदेश भी नहीं भेजा, बल्कि उद्धव के साथ उन्होंने गोपियों के लिए योग संदेश भेज दिया, तो उनकी आशा निराशा में बदल गई। दसवां प्रश्न है, गोपियां अब धैर्य क्यों रखना चाहती थी? गोपियां अब धैर्य क्यों रखना चाहती थी? गोपियों को श्री कृष्ण की ओर से प्रेम के प्रतिदान और शीघ्र आकर दर्शन देने की आशा लगी थी। उन्होंने कृष्ण का प्रेम पाने के लिए सामाजिक मर्यादा की परवाह नहीं की थी। इसके विपरीत श्री कृष्ण ने प्रेम की मर्यादा का निर्वाह नहीं किया। इस कारण अब गोपियां धैर्य नहीं धारण करना चाहती थी। ठीक है, आगे उद्धव गोपियों के पास जिस उद्देश्य से आए थे उसमें सफल नहीं हो सके, ये स्पष्ट करना है। तो देखिए, उद्धव गोपियों के पास ज्ञान और योग साधना का महत्व बताने और उसे अपनाने की सीख देने के लिए आए थे। वो गोपियों वो चाहते थे कि गोपियां उस उसके ज्ञान और उसके योग साधना के संदेश को आ, का पालन करें, परंतु उद्धव इस उद्देश्य में सफल न हो सके क्योंकि उद्धव को अपने ज्ञान और योग का घमंड सवार था। वे गोपियों के आदर्श प्रेम और उनकी मनोदशा समझ पाने में सर्वथा अनभिज्ञ रहे, वो जान नहीं पाए उनको। बारहवां प्रश्न, गोपियों ने कृष्ण को राजधर्म की बात क्यों याद दिलाई? गोपियों ने कृष्ण को राजधर्म की बात इसलिए याद दिलाई क्योंकि श्री कृष्ण प्रेम में डूबी गोपियों के लिए योग संदेश भेजकर उनके साथ अनीति का आचरण जो है वो किया था। उनका मानना था कि राजा अपनी प्रजा की भलाई की बात सदैव सोचता है, जबकि कृष्ण ऐसा नहीं सोच रहे थे। कृष्ण ने अपने धर्म का पालन नहीं किया था गोपियों के अनुसार, इसलिए। इसी के साथ ये प्रश्नोत्तर समाप्त हुए। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी मिलेगा। Thank you for watching this video.